Lawrence एक बार फिर से एक्टिव हो गया है। उसके लड़कों ने एक बार फिर से गाड़ी का पीछा करते हुए लगभग 50 से ज्यादा राउंड गोलियाँ दागी हैं और कुछ इस तरीके से दागी हैं कि अंदर बैठने वालों में से कोई भी नहीं बचा है, बजाय सिर्फ एक ड्राइवर के। ड्राइवर के कान पर जाकर बोलते हैं कि तुम्हें जिंदा छोड़ रहे हैं, तुम घर पर और अपने परिवार को जाके बता देना कि हमारे नाम का डर और खौफ बना रहना चाहिए, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। ड्राइवर घर पहुंचता है, मीडिया में खबरें आती हैं और तब जाकर सबके रोंगटे खड़े हो जाते हैं और पता लगता है कि हो सकता है इस पूरे हत्याकांड में जो एक बार फिर से दोहराया गया है, जिस तरीके से सिद्धू मूसेवाला को मारा गया था, कुछ इसी तरीके की स्टाइल को कॉपी कर कर एक बार फिर से हरियाणा में एक बड़े नेता की हत्या कर दी जाती है। अब ये जो सबसे बड़ा सवाल है कि लॉरेंस गैंग इसमें शामिल है कि नहीं है, इस डिकोडिंग क्राइम में आज आपको हम वो भी बताएंगे। लेकिन बात करेंगे नेताजी पर जो गोली चलाने जो लड़के आए थे वो गाड़ी के बाहर, जैसे ही वो अपनी गाड़ी से बाहर निकलते हैं, चार पांच नाम लेते हैं। ये जो चार पांच नाम हैं वो क्या नाम थे, वो कहाँ काम करते हैं और इसमें एक बड़े राजनीतिक दल का नाम कैसे जुड़ रहा है, उसके बारे में भी इस डिकोडिंग क्राइम में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे कि कैसे एक गाड़ी एक रेलवे फाटक के पास आकर रुकती है और उसके पीछे एक आ रही मामूली सी गाड़ी, उसमें से कुछ लड़के उतरते हैं और धनाधन गोलियां मारना शुरू कर देते हैं। अब आखिरी के पंद्रह मिनट की कहानी भी बताएंगे, जब गोली लग जाती है उसके बाद वो गुंडे क्या करते हैं ये भी आपके लिए जानना जरूरी है कि जो आसपास जितने भी लोग मौजूद थे वो अपना वीडियो बनाना शुरू करते हैं उस पूरे हत्याकांड का। लेकिन तभी गुंडे कुछ ऐसा करते हैं कि वहां पे जो खड़े जितने भी लोग थे वो सकते में आ जाते हैं।
25 फरवरी की तारीख थी और उसी दिन जो इनेलो नेता है उनकी हत्या कर दी जाती है और सेम उसी पैटर्न में जैसे सिद्धू मूसेवाला की की गई थी और राजू ठेहट की की गई थी। अगर मैं आपको पैटर्न समझाने की कोशिश करूं तो देखिए, सिद्धू मूसेवाला जो थे उनके लगातार रेकी की गई। जो दो शूटर्स थे, बाद में वो शूटर्स निकलते हैं लेकिन पहले उनके फ़ैन बनकर उनके पास जाते हैं, सेल्फी लेते हैं, लगातार उन पर नज़र रखी जा रही थी। और इसी तरीके से सेम इसी तरीके से राजू ठेहट के साथ भी हुआ था, जब दो जो लड़के थे उन्होंने राजू ठेहट के आसपास के इलाके में एक पीजी लिया और एक दिन उनसे ऐसे ही एक ढोंग कर कर टकरा गए, उनके पैर छुए, कहा सर हम आपके बहुत बड़े फ़ैन हैं। लगातार वो राजू ठेहट से मिलने लग गए। वो लोग राजू ठेहट से फ़ैन बनकर मिल रहे थे, लेकिन सच्चाई ये थी कि वो लोग राजू ठेहट की रेकी कर रहे थे, पता कर रहे थे कि वो कब कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है, किससे मिल रहा है। और इसी का फ़ायदा उठाकर ही तारीख तय होने के बाद राजू ठेहट की हत्या कर दी जाती है और उनमें वो शूटर्स भी शामिल थे जो राजू ठेहट के पैर छू रहे थे, जो उनके पीजी में रहने आए थे।
ऐसे ही सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड को भी अंजाम दिया गया था। Lawrence की तरफ से ऑर्डर आता है, गोल्डी बराड़ और Lawrence मिलकर पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग करते हैं। यहाँ पर शूटर्स हायर किए जाते हैं, हथियार वगैरह अरेंज किए जाते हैं और उससे पहले दो लोग लगातार सिद्धू मूसेवाला की रेकी करते हैं और जिस दिन हत्या करनी थी उसी दिन पहले ही जब सिद्धू मूसेवाला अपने घर से अपनी गाड़ी में निकलते हैं, दो लड़के जाते हैं, सर सर हम आपके फ़ैन हैं, हम आपके गाने सुनते हैं कहकर उनसे सेल्फी लेते हैं और फिर सिद्धू मूसेवाला जब अपनी गाड़ी में बैठकर निकलते हैं और उसी में आसपास जो शूटर्स की गाड़ी थी वो उन्हें ओवरटेक करने की कोशिश करती है और गोलियां ताबड़तोड़ चल जाती हैं। और ऐसे में सिद्धू मूसेवाला की गाड़ी पर, स्कॉर्पियो गाड़ी थी, उस पर सामने से भी फायर किया जाता है। जो शूटर्स हैं वो चारों तरफ से गाड़ी को घेरते हैं और सामने से भी शूट करना शुरू कर देते हैं। लेकिन nafe singh राठी जो इनेलो नेता हैं हरियाणा के बहादुरगढ़ में, जब वो अपनी गाड़ी से ट्रैवल कर रहे थे तो उनके साथ उनका भांजा बैठा हुआ था जो कार ड्राइव कर रहा था और दो साथी उस कार में और मौजूद थे। अब ये लोग निकल रहे होते हैं कि तभी रास्ते में एक फाटक पड़ता है, लेकिन उससे पहले क्या हुआ वो भी समझिए। देखिए चार बजे का वक्त था, अगर मैं एक बार वक्त फिर भी कंफर्म कर लेती हूँ कि जो समय था वो चार बज रहे थे और चार बजे के आसपास वो लोग एक आस किसी की डेथ हुई थी और वहाँ पर उनके परिवार में सांत्वना कर देना और उनसे मिलने गए थे। वहाँ से वापस लौट रहे थे, तभी चार पैंतालीस के आसपास वो लोग बहादुरगढ़ के एरिया में एंटर करते हैं। थोड़ा और आगे बढ़ने पर एक फाटक था। अब ऐसे में जब पुलिस ने पूरी जांच वगैरह की तो पुलिस को एक नाम और सामने आया जो उसमें ड्राइवर था, यानी कि जो इनेलो नेता के भांजे थे। तो पुलिस ने सीसीटीवी भी देखी प्लस उनसे भी छानबीन की। अब मैं दोनों ही तरीके से आपको बताती हूँ कि कब क्या-क्या हुआ। चार पैंतालीस पे जब वो लोग बहादुरगढ़ में एंटर करते हैं तभी जो ड्राइवर था, यानी कि जो इनका भांजा था जो गाड़ी में मौजूद था, वो देखता है कि एक गाड़ी हमारा पीछा कर रही है। उसे ऐसा इसलिए लगता है कि लगातार एक गाड़ी है जो हमारे साथ ही चले जा रही है, चले जा रही है, वो इधर उधर टर्न ही नहीं ले रही, तो थोड़ा सा डाउट होता है। इसके बाद जो ड्राइवर था यानी जो भांजा था वो अपनी स्पीड तेज़ करता है। ऐसे में पीछे वाली गाड़ी की भी स्पीड तेज़ हो जाती है। अब उसे डाउट जो था उसे लग जाता है कि नहीं कुछ तो गड़बड़ है, कुछ प्रॉब्लम ज़रूर है। वो गाड़ी की स्पीड और तेज़ करता है, लेकिन तभी सामने रेलवे फाटक आ जाता है। रेलवे फाटक आने पर वो अपनी जो गाड़ी है उसे रोक देता है। तभी वो देखता है कि अचानक से आई ट्वेंटी गाड़ी से कुछ लोग बाहर निकलते हैं, करीब पांच लोग बाहर निकलते हैं और वो ताबड़तोड़ फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। और उससे पहले वो कुछ लोगों के नाम भी लेते हैं। देखिए पाँच बजे के आसपास जब वो गाड़ी वहाँ पर पहुँचती है, फाटक के आसपास रुकती है। अब ऐसे में जो ड्राइवर बैठा था यानी जो भांजा बैठा था वो सोचता है कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है, लेकिन इतना उससे पक्का नहीं हो पाता। अब जैसे ही फाटक से पहले वो गाड़ी रोक देता है, आफत आनी शुरू हो जाती है। लोग उतरते हैं, पाँच के पांच शूटर उतरते हैं। वो पहले तो बोलते हैं कि कुछ लोग के नाम लेते हैं, मैं नाम आपको बताती हूँ किस किस के नाम लेते हैं। वो नाम लेते हैं कि करमवीर राठी और कमल राठी, मांगेराम राठी, सतीश राठी, ऐसे कई सारे नाम लेते हैं, नरेश कौशिक का नाम लेते हैं और बोलते हैं कि इनसे दुश्मनी लेना तुम्हें भारी पड़ेगा और फ़ौरन गोलियाँ चलाना शुरू कर देते हैं। और यहाँ पर जैसे सिद्धू मूसेवाला पर जो गोलियाँ चली थी वो फ्रंट से भी चली थी, लेकिन ड्राइवर के बगल वाली सीट पे बैठे थे इनेलो नेता nafe singh rathee और बगल वाली सीट पे बैठे थे, इसलिए जो गोलियाँ हैं वो बगल से चलती हैं, धड़ाधड़ बगल साइड से, मतलब जो मिरर होता है ना साइड का, उसके साइड से गोलियाँ चलनी शुरू हो जाती हैं। जो नेताजी थे उनको गोली लगती है, साथ ही साथ जो पीछे दो कार में साथी बैठे थे उनको भी ताबड़तोड़ गोलियाँ लगती हैं। और इधर जो ड्राइवर सीट पर इनका भांजा बैठा था उसको भी तीन गोलियाँ लगती हैं और ऐसे में उसके पैर पर गोली लगती है, जो इनके साथ एक इनका भांजा बैठा था ड्राइवर सीट पे, लेकिन उस पर जाते जाते ये जितने भी शूटर्स थे वो बोलते हैं कि तुझे जिंदा छोड़ रहे हैं, तू जाकर हमारे खौफ का एक तरीके से ऐलान कर देना, तू जाकर सबको बता देना कि इन इन लोगों से, जो मैंने आपको नाम बताए, इन इन लोगों से दुश्मनी लेना तुम लोगों को खतरनाक हो सकता है या तुम पर भारी पड़ सकता है, और ये जाकर तू सबको बता देना। अब ऐसे में जब शूटर भाग जाते हैं, उसके बाद ये देखता है जो बगल वाली सीट पे की जो नेताजी थे वो बेसुध पड़े हुए, चेक करता है, उन्हें हॉस्पिटल ले जाता है किसी तरीके से, क्योंकि जो ड्राइवर सीट पे इनका भांजा बैठा था उसे तो सिर्फ पैर में गोली लगी थी, वो जिंदा था। साथियों को भी ले जाया जाता है, वहाँ पर पता लगता है कि जो नेताजी हैं उन्होंने दम तोड़ दिया है, उनकी मौत हो चुकी है। और जाते जाते जो शूटर्स थे वो ना सिर्फ इन पर ही फायरिंग करते हैं, बल्कि जब वो भागने वाले होते हैं पाँच पंद्रह बजे के आसपास, जब वो पूरा हत्याकांड को अंजाम देते हैं और जब अपनी गाड़ी में वापस बैठ रहे होते हैं तभी देखते हैं कि आसपास के लोग कुछ वीडियो बना रहे हैं, तो ये शूटर्स उन पर भी फायरिंग कर देते हैं और इस तरीके से पूरे हत्याकांड को अंजाम दिया जाता है। लेकिन ऐसे में जो ड्राइवर सीट पर बैठा हुआ था वो नेताजी को हॉस्पिटल पहुंचाता है, उसको तीन गोलियां लगती हैं लेकिन पैर पर गोली लगी होती है, उसकी अब तक मौत नहीं है। और उसने पुलिस को कई सारे ऐसे बयान दिए, पुलिस को कई सारी चीज़ें बताई, गाड़ी का नंबर बताया, जिसके तहत पुलिस ने कुछ लोगों पर मामला दर्ज किया और कुछ लोगों तो को तो उठाया भी है। अब इनमें जो नाम सामने आए ये कौन है, इनका किसी बड़ी पार्टी से क्या कनेक्शन है, किस तरीके से आखिर इनकी दुश्मनी हुई इनेलो नेता से, तो इसके पीछे की क्या पूरी हिस्ट्री है, क्या इतिहास रहा है, आप वो भी समझिए।
देखिए, जिस तरीके से वनिता ने बताया कि जो नाम लिए गए, अब नाम लेने के बाद पुलिस हरकत में आती है और पुलिस अपने एफआईआर में कई लोगों के नाम लिखती है। मैं एक एक करूँ नाम को आपको बता रहा हूँ। पहला नाम है पूर्व विधायक नरेश कौशिक, पूर्व चेयरमैन और मौजूदा चेयरपर्सन सरोज राठी के पति रमेश राठी और उनके चाचा ससुर करमवीर राठी, देवर कमल राठी, पूर्व मंत्री मांगेराम राठी का पुत्र सतीश राठी, पोते गौरव और राहुल और पाँच अलग-अलग लोग जो इस पूरे एफआईआर की कॉपी में इनका नाम सामने आया है। इसमें से कई बीजेपी के बताए भी जा रहे हैं कि कई जो नेता हैं बीजेपी के बड़े बड़े नेता हैं। और जब हम इसकी पड़ताल कर रहे थे तो हमें पता लगा कि जो राठी परिवार है उसमें आ, उन्होंने कई बार बीजेपी से टिकट हासिल करने की कोशिश भी की थी, लेकिन उन्हें टिकट नहीं मिला था। जिसके बाद जो उनके बेटे हैं इनकी बेटी के खिलाफ एक बार बीजेपी नेता ने कोई एफआईआर करवाया जिसमें उन पर कहा गया कि इनके साथ सरकारी ज़मीन पर उन्होंने गलती से कोई मीटर लगवा दिया था, जिसके तहत उनको जेल की सज़ा भी होती है। तो जो दुश्मनी का जो सिलसिला है ये नया कोई नया नहीं है, पुराना है। अब जिस तरीके से नाम जब सामने आए तो उसके बाद पता लगा कि जो चीज़ें हैं वो इतनी आसान दिख नहीं रही हैं। जिस तरीके से एक पहले रेकी की जाती है, इसलिए हम लॉरेंस गैंग का नाम शुरू में इसलिए रहे थे। अब जो अभय चौटाला है उन्होंने तो ये भी कह दिया कि देखो लॉरेंस का नाम लेना बिल्कुल गलत होगा क्योंकि लॉरेंस इसमें शामिल ही नहीं है। ये बिल्कुल एक पॉलिटिकल मोटिव या कहें मोटिवेटेड हत्याकांड है जिसमें एक किसी की आवाज़ को दबाने की कोशिश की गई है। लेकिन इस पूरे हत्याकांड में जिस तरीके से शूटर्स जो है वो पहले पीछा करते हैं और ख़ुद जो ड्राइवर संजय था, जो भांजा भी है उनका, वो कह रहा था कि जब वो गाड़ी पीछा कर रही थी तब उसे आवाज़ें आ रही थी कि जैसे वो लोग उन्हें पुकार रहे हैं, लेकिन उन्हें लगा कि शायद कोई हो सकता है कि कोई फ़ैन हो या कोई उनका कार्यकर्ता हो, तो अपनी गाड़ी तेज़ी से भगाना शुरू करते हैं। अब जो जो ड्राइवर है वो कहता है कि सामने से एक पैसेंजर Train निकल रही थी और वो फाटक पर गाड़ी जाकर रोक देते हैं। इसके बाद जो लड़के बाहर आते हैं वो नाम लेना शुरू करते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है, जो हम पहले भी कह रहे थे कि लॉरेंस गैंग का नाम इसलिए शामिल है क्योंकि लड़कों को पता था कि वो कौन सी सीट पर बैठे हैं, राठी साहब, राठी साहब के पीछे कौन बैठे हैं और ड्राइवर साहब कहाँ बैठे हैं। इसलिए जो गोलियां हैं, गोलियां इंजन की साइड से गई, आगे वाली साइड से नहीं चलाई गई, बगल की साइड से चलाई गई। और क्यों? क्योंकि लड़कों को पता था राठी कहाँ बैठे हैं। इतनी पुख्ता प्लानिंग और हर एक बारीक से बारीक जानकारी रेकी के बाद ही पॉसिबल है। अब जिस तरीके से सिद्धू मूसेवाले कांड में मतलब हाईटेक हथियारों का इस्तेमाल हुआ था, यहाँ पर भी बिल्कुल हाईटेक हथियारों का इस्तेमाल हुआ था। राठी साहब दो दिन पहले इनका बर्थडे भी था, दो दिन बाद किसी ने सोचा भी नहीं था कि 48 घंटे पहले जो शख्स अपना बर्थडे मना रहा है अपने कार्यकर्ताओं के साथ, दो दिन बाद कुछ ऐसा हो जाएगा। सेम याद रखिए सिद्धू मूसेवाले कांड में सिद्धू मूसेवाले का भी बर्थडे था, लेकिन कुछ दिनों बाद उनकी हत्या कर दी जाती है। तो अब ये सारी चीज़ें मैं क्यों कह रहा हूँ, एक बिल्कुल फुल प्रूफ प्लानिंग, एक जो शूटर्स होते हैं वो जाते हैं, रेकी करते हैं, समझते हैं कौन कब मारेगा, कैसे मारेगा। जब इसमें जो इस गाड़ी में एक फुटेज में आपको दिखाने की कोशिश भी करूंगा, इसमें शूटर्स साफ तौर पर दिखाई भी दे रहे हैं, दोनों के चेहरे भी हैं, लेकिन जो गाड़ी का जो नंबर प्लेट अगर जो अगर आप देखें तो हम गाड़ी का नंबर प्लेट आपको इसलिए नहीं बता रहे कि हो सकता है कि गाड़ी चुराई हुई हो और बदले में, या ये भी हो सकता है कि उन्होंने नंबर प्लेट बदल दिया हो किसी और को फंसाने के लिए। लेकिन जब जो शूटर्स थे वो गाड़ी आके रुकती है, चश्मदीदों ने ये भी कहा है कि पांच लोग तो थे लेकिन सिर्फ एक चार लोग बाहर निकलते हैं और एक गाड़ी के अंदर बैठा रहता है, इस उम्मीद में कि अगर कल को कुछ या उस वक्त कुछ हो ना जाए तो भागने के लिए रेडी पोजीशन में गाड़ी खड़ी रहती है। अभी सारी चीज़ें एक बिल्कुल साफ तौर पे दिखा रही हैं कि कॉन्ट्रैक्ट किलिंग जो कहते हैं पैसों के लिए किसी का कत्ल कर देना, ये लॉरेंस गैंग की खासियत रही है, पैसों के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। और जिस तरीके से लॉरेंस गैंग के पास कहते हैं कि 900 से ज़्यादा शार्प शूटर्स हैं, और ये जो शूटर्स हैं बिल्कुल आम जैसे दिख रहे थे, लेकिन जब ये निशाना लगा रहे थे कोई भी गोली मिस नहीं हो रही थी। मैं आपको बता दूं, जब ये गोली चला रहे थे तो 10 बुलेट्स तो गाड़ी के आर पार हो गई, 6 गोली तो शीशा तोड़कर अंदर चली गई और पिछली सीट पर बैठे जो, जो कार्यकर्ता थे उन्हें भी लग गया। और यहाँ तक कि 4 गोली तो तोड़ते हुए, जो दरवाजे थे उसे तोड़ते हुए सीट के आर पार भी निकल गई, और कुछ उनके सीने पे लगी राठी साहब के, कुछ उनके गले पे लगी और कुछ उनके सीने पे भी गोली लगी है। अब इस तरीके से शूटिंग करना, देखिए जब आप कोई पिस्टल आप उठाते हैं, आप फिल्मों में आपने देखा होगा कि एक हाथ से गोली, पिस्टल उठाया और फायर कर दिया, पिस्टल रिकॉयल होती है। तो रिकॉयल करने का मतलब अगर मैं गोली मार रहा हूँ किसी को भी तो रिकॉयल से पिस्टल ऊपर चली जाती है। इसलिए कहा जाता है कि आप दोनों हाथ से इसे पकड़िए और तब गोली चलाइए। तो ये एक प्रोफेशनल शूटर ही कर सकता है। और जिस तरीके से लड़कों ने काम किया, ये पूरा आपका पूरा दिखा रहा है कि किसी गैंगस्टर से जुड़े हुए लोग थे। अब गैंगस्टर से जुड़े हुआ मामला आपको समझ में आ गया होगा क्यों गैंगस्टर का नाम और लॉरेंस जैसे लोगों का नाम आ रहा है, क्योंकि लॉरेंस इस पूरे इलाके में उसका वर्चस्व बहुत पहले से ही है। कोई भी बिजनेसमैन को धमकी देना हो, किसी की हत्या करवाना हो, उस पर लॉरेंस गैंग का नाम पहले भी आया है और आगे भी आते रहेगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, जब ये जो लड़के हैं बाहर निकलकर 4-5 नाम लेते हैं, जब हम इसके बारे में जानकारी निकाल रहे थे हमें पता लगा कि हाल ही में राठी साहब कोर्ट में जाकर इन लोगों का, इन लोगों के खिलाफ बयान देते हैं। इसलिए जो शूटर है वो क्या कहते हैं गोली मारते वक्त कि तुम किसी भी कोर्ट में चले जाना, किसी भी पुलिस वाले के पास चले जाना, लेकिन याद रखना हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, इसलिए चुपचाप रहना, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। वो कोर्ट और पुलिस वालों का नाम ले रहे थे। तो इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि राठी साहब ने और हाल ही में किसी कोर्ट में कोई ऐसा बयान दिया हो जो इन लोगों के खिलाफ हो सकता है, और इसी का बदला लेने के लिए पैसे देकर इन शूटरों को भेजा जाता है, रेकी करवाई जाती है। अभी शूटर कोई आम शूटर नहीं है, इनके मास्टरमाइंड कहीं और बैठे हैं जो पैसे लेके इनसे करवा रहे हैं, लेकिन उन मास्टरमाइंड को पैसे देने वाला कौन है, पुलिस को उस तक पहुंचना बेहद ज़रूरी है। और ऐसा पहली दफ़ा होगा कि कोई शूटर अपने शिकार को अधमरा करके और ये कहते हुए छोड़ दे कि घर जाकर बता देना। इससे पहले देश में ऐसी कोई वारदात नहीं हुई है जहां पे शूटर छोड़ देते हों और कहते हो कि जाके अपने मालिक को बता देना कि हम तुम्हें जिंदा छोड़ रहे हैं, और उस शख्स को भी जांग और कमर पर गोली लगी है। तो क्या वो दिखाना चाहते थे या इसके पीछे भी कोई और प्लानिंग या साजिश तो नहीं है? क्योंकि किसी को जिंदा छोड़ देना ये अपने आप में ही अचंभित करने वाला है कि कैसे जो गैंगस्टर पहले किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ते हैं, बिना कोई आ, बोले कुछ किए हुए सिर्फ गोली मारने से मतलब रखते हैं, और यहाँ पर वो जिंदा छोड़ रहे हैं और घर पर जाके कहने को कह रहे हैं कि बता देना कि डर और खौफ बना रहना चाहिए। लेकिन बात करेंगे कि उनके बेटे ने आखिर कैमरे पर आकर क्या-क्या चीज़ें बताएं जो इस पूरी कहानी को बदल सकती है।
साफ तौर पर अगर बात करें तो यहाँ पर बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी और साजिश नज़र आ रही है, क्योंकि देखिए पहले जिस तरीके से मर्डर का स्टाइल है वो सिद्धू मूसेवाला से रिलेट कर रहा है कि उसी तरीके से मारा गया। पूरा का पूरा जो इशारा है या जो आप कहें कि टारगेट जो सामने समझ में आ रहा है वो लग, लग रहा है गैंगस्टर या फिर lawrence bishnoi। अगली बात करें तो जो उनके ड्राइवर सीट पर उनका भांजा बैठा था उसके सिर्फ पैर और जांघ में गोली लगी, जिस तरीके से दीपक ने बताया। तो एक ये भी साजिशी और इशारा हो रहा है कि क्या उसकी कोई मिलीभगत तो नहीं या कोई और खिचड़ी तो नहीं पक रही। तीसरी बड़े-बड़े नेताओं का नाम सामने आया, कुछ बीजेपी के भी नेता हैं और ऐसे इन लोग का नाम आया जिसमें पुलिस ने कुछ लोग को उठाया भी है, एफआईआर भी दर्ज की है। और तो और अदालत का एक पेशी की बात भी हो रही है कि अगर हमारे खिलाफ तुम लोग अदालत जाओगे तो अंजाम देख लेना, ऐसा ही होगा। तो कई सारी चीज़ें सामने आई। लेकिन अब ऐसे में जो राठी साहब के बेटे हैं वो आकर मीडिया के सामने बता रहे हैं कि पूरी तरीके से पॉलिटिकल मर्डर है, राजनीति के चक्कर में करवाई गई एक हत्या है मेरे पिता की। ना ही इसमें कोई गैंगस्टर है, ना ही कोई घर वाला मिला है, बल्कि एक पॉलिटिकल साजिश के तहत ये सारी चीज़ें कराई गई हैं। और साथ ही साथ उनका ये भी कहना है कि हमने लाख गुहार लगाई, हर किसी के आगे गिड़गिड़ाए, हमने ये तक कहा कि जो मेरे पिताजी हैं उनकी जान को खतरा है, उन पर कोई हमला करवा सकता है, कुछ अटैक हो सकता है, लेकिन किसी से, किसी ने हमारी नहीं सुनी। उनके बेटे का कहना है कि हमने एसपी को बाकायदा चिट्ठी लिखी थी, बताया था कि ऐसा ऐसा इन फ्यूचर हो सकता है, हमारे जो पिताजी हैं उन्हें दिक्कत है, उन पर अटैक करवाया जा सकता है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसके बाद हमने manohar lal khattar यानी कि मुख्यमंत्री को बाकायदा लेटर लिखा, उन तक को बताया कि जो राठी साहब हैं उन पर हमला करवाया जा सकता है, उनके दुश्मन बन रहे हैं और उन्हें ऐसी साजिश की बू आ रही है कि आने वाले वक्त में कोई ना कोई उनको उनकी हत्या करवा सकता है, लेकिन उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई, उन्हें कोई सुरक्षा गार्ड नहीं मिले, कोई ऐसी इनको सिक्योरिटी मुहैया नहीं कराई गई। इतना ही नहीं, जो, अ, न-, nafe singh rathee के पे-, बेटे हैं उनका तो ये भी कहना है कि जितनी बड़ी-बड़ी एजेंसियां हैं, जहां तक हम गुहार लगा सकते थे हमने सबसे मदद मांगी, हमने ये पूरी तरीके से क्लियर किया कि मेरे पिताजी को खतरा है, कुछ लोग उन पर अटैक करवा सकते हैं, उनकी हत्या करवा सकते हैं, क्यों करवा सकते हैं, सारी चीज़ें बताई, लेकिन उनको किसी भी तरीके से मदद नहीं मिली, कोई सुरक्षा नहीं मिली। और अब जाकर मेरे पिताजी को शूटर्स ने मौत के घाट उतार दिया है, लेकिन जो कातिल हैं वो खुले घूम रहे हैं, पुलिस को उन्हें अरेस्ट करना चाहिए और इस तरीके से वो न्याय की गुहार लगा रहे हैं और लगातार ये कह रहे हैं कि आप बाकी चीज़ें छोड़ दीजिए, कोई और इन्वेस्टिगेशन करिए ना करिए, लेकिन पॉलिटिकल मर्डर है ये पूरी तरीके से। तो राजनीतिक स्तर पर जितने लोग सम्मिलित हैं, जो जो चीज़ें हुई, पीछे क्या हुआ, सारी चीज़ों को यानी सारी क्रोनोलॉजी को जोड़कर कातिल को पकड़िए और हमें न्याय दिलवाइए। तो इस तरीके से जो बेटे हैं वो भी सामने आ रहे हैं पूरी तरीके से। इसमें Lawrence या गैंगस्टर का जो हाथ हो गया या घर वालों का हाथ है उससे वो नकार रहे हैं।